स्वागत है आपका प्योर पॉलिक्स में धेर सारे लोगों को लगता है कि NDA सरकार तीसरी बार बनने के बाद नैंद्रमोदी में काफी सारे बतलाव होंगे नैंद्रमोदी ज़ादा एकोमोडेटिव होंगे नैंद्रमोदी ज़ादा हमबल होंगे और चुकी उन्हें एक कोलिशन सरकार चलाना है टीडिपी और जेडिवी के साथ में तो नैंद्रमोदी को अपनी पार्टी के अलावा जो एलाइंस पार्टनर हैं उनका भी धियान पार्टिक्स में बाद बीजेपी के अंदर होने वाले चर्णिंग की कि इस मैंडेट के बाद किस तरह से बीजेपी को जटका लगा है और उस जटके से किस तरह की पॉलिटकल चर्णिंग आने वाले दिनों में हो सकता है शुरुवात करते हैं जो लोग नैंद्रमोदी को सबसे बड़ी ताकत क्या है नेंद्रमोदी भारतिय राजनीती में एकलोते ऐसे राजनिता है जिन में गजब की flexibility है जो किसी भी राजनिता में होनी चाहिए लेकिन नेंद्रमोदी में जो लचीलापन है किसी भी एजेंडे को लेकर किसी भी पॉलिसी को लेकर या भी किसी भी परिवर्तन को लेकर वो बाकी राजनेताओं से प्रधान मंत्री नेहंद्रमोदी को अलग बनाता है आप उमीद कीजिए या फिर आप याद कीजिए एक तरह से कि किस तरह से प्रधान मंत्री नेहंद्रमोदी ने हिमाचल के विधान सभाज चुनाओं में अपने एक रेवल कांडिडेट को बिठाने के लिए यानि कि वो चुनाओं में बीजेपी का प्रॉस्पेक्ट खराब न करे कृपाल सिख परमार को प्रधान मंत्री नेंद्रमोदी ने फोन कर दिया उसी तरह से करनाटक के विधान सभाज चुनाओं से लेकर अलग-अलग राज्यों के विधान सभाज चुनाओं में प्रधान मंत्री को इसमें कोई शर्म नहीं आता उन्हें लगता है कि अगर उनके एक फोन कॉल करने से बीजेपी का प्रोस्पेक्ट अच्छा हो सकता है तो वो कृपाल परमार को भी फोन कर सकते हैं या फिर वो करनाटक के किसी राजनेता को भी फोन कर सकते हैं उसमें उन्हें कोई भी शर्म या कोई भी इस तरह की उन्हें गुरेज नहीं लगता तो ये जो लचीलापन है ये जो फ्लेक्सिविटी है वो प्रधान मंत्री को बाकी राजनेताओं से अलग बनाता है कहने का मतलब ये है कि BJP को जिस तरह का मैंडिट मिला है और जिन राज्यों में सेटवाक मिला है उससे BJP कोर्स करेक्शन करने में थोड़ा भी देग नहीं करेगी और इसकी शुरुवात हो चुकी है नतीजा आने के बात से तमाम राज्यों में घंटियां बजाई जा रही है और उन नेताओं में जहां पर BJP का परफॉर्मेंस खराब हुआ है वहाँ पर चिंतन की शुरुवात हो गई है चाहे वो मारास्टा हो या उतरप्रदेश हो उन राज्यों में चाहे योगी या दितिनाथ हो या देवेंदर फणन बिस उन सब के बीच में इस बात का मन्थन शुरू हो गया है कि BJP ने गलतियां कहां पे की और उसको कैसे दु रुस्त किया जा सकता है तो हम शुरुवात करते हैं कि आने वाले दिनों में BJP में किस तरह की पुलिटकल चर्निंग हम उमीद कर सकते हैं सबसे पहले शुरुवात करते हैं चुकि इस 2024 का जो सबसे बड़ा स्ट्विक स्टेट रहा है या फिर BJP का जो 272 का आंकड़ा नही सत्ता में दूसरी बार 2022 के विधान सभा चुनाओं में मैंडेट लेकर सत्ता में विराजमान हैं यूपी का जो सेटवैक है वो अनप्रेसिडेंटेड है और इसलिए वहाँ पर पुलिटकल चर्निंग की काफी जादा गुंजाइस बसती है और इसलिए आपने पिछले दो तिनों में देखा होगा कि नतीजा आने के बाद वहाँ पर आरोप प्रत्यारोप एक तरह से एलिगेशन, काउंटर एलिगेशन शुरू हो गए हैं बीजेपी के कई सारे लेताओं को ये लगता है कि शुनाओ को योगी आदितनाथ ने हरवाया है कई सारे लेताओं को ये कि जो संगठन और सरकार के बीच में जो कॉडिनेशन होनी चाहिए थी वो नहीं थी और कई सारे लोगों को ये भी लगता है कि वहाँ का जो संगठन जो वहाँ के स्टेट प्रेजिट हैं इस समय और जो संगठन मंत्री हैं वो काफी उस तरह से कामयाब या उस तरह से उन् कि उस churning का नतीजा किस तरह से निकलता है क्योंकि कई सारे whisper corridor में ये बार-बार बाते उठती रही है कि योगी आधितनाथ को BGP High Command हटाना चाहता था और BGP High Command को लगता था कि योगी आधितनाथ का ताकतवर होना और brand हिंदुक्त की एक image के साथ में वो नेंद्रमोधी को challenge कर सकते हैं लेकिन अब की स्थिती है कि वो reduced number के साथ योगी का योपी में performance है वैसे स्थिती में योगी उस तरह से ताकतवर नहीं दिखाई देते तो क्या BGP High Command योगी आधितनाथ को वहाँ से replace करके किर्शाव मौरिया या फिर किसी ऐसे दूसरे चेहर को मुख्यमंत्री के तौर पर उसकी ताजपोश्री होगी या फिर विधान सभा का जो कारेकाल है वो अभी लंबा है तो वैसे स्थिती में योगी को और महलत मिलेगी या फिर वहाँ पर संगठन मंत्री या फिर जो वहाँ के अध्यक्ष है उनकी वहाँ से छुट्टी होगी तो किस तरह से UP में माइक्रो मैनेजमेंट आने वाले दिनों में BGP High Command कर सकता है क्योंकि UP का जो डिजास्टर है वो सप्राइजिंग है न केवल वहाँ पे OBC जो वोट बैंक है वो BGP से छिटका है जो 2013 में अमच्शान है UP में जाकर जिस Rainbow Coalition की शुरुआत की थी जिस Social Engineering की शुरुआत की थी जिस तरह से बूत पर मैपिंग की शुरुआत की थी वो इस पूरे लोकसभाज चुनाओ में धाराशाई हो गया है न केवल OBC वोट बैंक बलकि दलिद वोट बैंक भी समाजवादी पार्टी में शिप्ट हो गया जिसके कारण UP में BJP को एक बड़ा सेट पाइक मिला है तो पहले चर्निंग की शुरुआत उतरप्रदेश से जहां पर BJP को एक बड़ा लॉस हुआ है दूसरा जो चर्निंग होने वाला है आने वाले दिनों में वो आप देख सकते हैं महारास्टा महारास्टा एक ऐसा राज्य है जो की अगले छे महिने में जहां पर विधान सभा के चुना होने है और आपने देखा के किस तरह से पिछला जो BJP ने सोशल एक्सपेरिमेंट किया या फिर इंजिनिरिंग की महारास्टा में सिफ सिना को स्प्रिट करके और NCP को स्प्रिट करके उसका कोई बहुत जादा फाइदा BJP को नहीं मिला है तो वैसी सिती में इस एलाइन्स के साथ BJP को विधान सभा में उतरना काफी चैलेंजिंग होगा काफी रुस्की होगा इक तरह से क्योंकि शिंदे सिना भले ही साथ सीट जीती है लेकिन जो सिंपेथी वेब है वो उधव ठाकरे के पास में है जो इस एलेक्शन में रिफ्लेक्ट हुआ है उसी तरह से जो सिंपेथी वेब थी वो शरत पवार के पास में थी और इसलिए अजित पवार सिर्फ एक सीट पर सिमेट कर रहे गए है वैसी सिती में क्या कॉंग्रेस, रिसर्जेंट कॉंग्रेस जिसने की असली जमीनी मुद्दों पर लड़ाई लड़ी जो उद्धव ठाकरे और शरत पवार के कॉलिशन के सामने क्या बीजेपी इस एलाइन के साथ बिधान सभा चुनाओं में जाना पसंद करेगी या फिर द गई है तो क्या देवेंद्व ठाणविस की अगर सत्ता में वापसी हो यानि के मुख्यमंत्री के तौर पे डेप्टी चीपनिस्टर से मुख्यमंत्री के तौर बीजेपी का लाजर स्टेक हो उस गवर्मेंट को बीजेपी लीड करे तो इस थितिया तबदील हो सकती है उद्धव ठाकरे और शिंदे सेना इन दोनों को मिलाए और उद्धव ठाकरे को प्रधान मंत्री नेंद्र मोदी को या मिश्या को फोन करना पड़ेगा कि किस तरह से वो बीजेपी का जो एंडिये पार्टनर्शिप है उसमें आए क्या उद्धव ठाकरे इसके लिए तैयार होंगे तो बीजेपी को कहीं न कहीं माराष्ट में कुछ न कुछ करना पड़ेगा बरना बीजेपी के लिए खत्रे की घंटी है तो दूसरी जो चर्निंग की शुरुआत होगी माहरास्टा से तीसरा जो स्टेट है वो है राजस्थान राजस्थान में जिस तरह से तो वैसी सिती में जाट और राजपूतों की नाराजगी के बीच में किस तरह से भजनलाल के ऊपर बीजेपी आने वाले दिनों में अपना विश्वास बनाए रखेगी उन्हें कुछ और टाइम का मोहलत दिया जाएगा लेकिन निश्ची तौर पे वहाँ पे स्टेट प्रे शेखर की वापसी होगी या फिर जो नया संगठन मंत्री वहाँ पे आएगा वो एक राजस्थान में जो ओर्गनाइशन लेवल पे चेंजेज होने हैं वो भी काफि सिग्निफिकेंट होगा क्योंकि वसुंदरा राजे सिंधिया को की विदाई के बाद वसुंदरा राजे चर्निंग है बीजेपी हिंदी हार्टलाइन के स्टेट में और आस्थान से आने वाले दिनों में दिखेगा चौथा जो एक पोलिटिकल चर्निंग की शुरुवात जिसको कह सकते हैं वो बिहार है बिहार में नितिश कुमार को जिस तरह से लीज अपलाइट मिला है नितिश कुमार को लोगसभाचुनाओ के बाद उहां से हटा दिया जाए और उसके लिए जो सारी एक रनिती या फिर जो स्ट्रेटजी थी वो फिलहाल एक तरह से उस पर पानी गिर गया है यानि कि वो पूरी तरह से धाराशाई हो गया है अब किस्तिती ये बनती है कि नि नितित्री तुमें ही बिहार में बीजेपी को विधान सवाचुनाओं में जाना पड़ेगा और जो बीजेपी के वैसे जो मनसूबे थे कि वो अपनी बिहार में स्टैंडिंग अकेले दम पर बना सके वो कहीं न कहीं पिछली सीट पे चला गया है नितिश कुमार जब तक चाहेंगे कि वो बिहार में मुख्यमंत्री बने रहें तब तक वो बने रहेंगे क्योंकि नितिश कुमार के बारे में कहा जाता है कि वो अपने दरवाजे अपने कमरे की एक खिड़की हमेशा खुली रखते हैं तो यानि कि वो इस समय एंडिय के साथ में हैं लेकिन एक ख तो इसलिए बिहार में एक political churning की शुरुवात भी हो सकती है कि BJP को आने वाले दिनों में नितिश्च कुमार के साथ में adjustment और किस तरह से समराट चौधरी के साथ में जो उनके equation है नितिश्च कुमार के साथ में वो किस तरह से redefine होंगे यह देखने वाली बात होगी इसके अला नायाब सैनी को मुख्यवंत्री बनाये गया लेकिन जिस तरह से पांस जीटे लोगसभा की Congress ने वहाँ पे जीती है और छे महीने के बाद विधान सभा के चुनाव होने है तो वहाँ पर जो जाटों का mobilization है वो Congress के पक्ष में है वैसी स्थिति में नायाब सैनी जिनके पास कोई administrative experience नहीं है और इस विधान सभा चुनाव में कोई बहुत करामात नहीं दिखा चुके हैं तो वैसी स्थिति में बहुत ही मुश्किल होगा हर्याना में बीजेपी को कि किस तरह से वो सत्ता में इसमें के लिए पहले तीरट सिंह रावत बनाए गया और उसके बाद तीरट सिंह रावत को हटा करके फिर से पुषकर धामी को बनाये गया घा तो वैसे ही गुजरात में बीजेपी ने सत्ता का जो इसको दूर करने के लिए विजर्य और पानी को बनाया तो उस तरह की एक political चरनी की गुंजाइस हर्याना में अभी भी बसती है कि जाट sentiment को की जो नालाजगी है उसको दूर करने के लिए जेजेपी के साथ फिर से alliance करना पड़ेगा या फिर बीजेपी किस तरह से उस जाट sentiment को खुश करती है ये देखने वाली बात होगी जारखंड एक ऐसा state है जहां पर tribal backlash हेमन सोरेन को जेल में डालने के कारण उसका reflection कहीं न कहीं दिखता है तो जारखंड में भी बिधान सवाचुनाओं है इस साल के अंत में और बीजेपी को जारखंड में लगता है कि वो बिधान सवाचुनाओं में वापसी कर सकती है लेकिन उसके लिए जरूरी है कि ट्राइवल सेंटिमेंट को वो अपने पास उसको खुश करके रखे क्या ट्राइवल सेंटिमेंट को खुश करने के लिए चुकि अर्जुन मुंडा चुनाओं हार चुके हैं बावुल मरांडी इस समय राज्य के अध्यक्ष हैं बीजेपी को फैसले लेने पड़ेंगे दो ऐसे फैक्टर और जो मोधी सरकार यानि की जो एंडिये सरकार है अब उसमें आपको देखने को मिलेगा आप याद कीजे जो नेंद्रमोधी की जो फ्लेक्सिविटी है किस तरह से उन्होंने डेड़ साल तक फार्म लॉग के ऊपर मोर्चा थामे रखा कि वो फार्म लॉग को वापस नहीं लेंगे लेकिन जब नेंद्रमोधी को लगा कि ये फार्म लॉग जो है वो पूरे six sentiment को नुकसान पहुंचा रहा है पूरी farming community उसके खिलाब खड़ी है तो नेंद्रमोधी ने उस फार्म लॉग को जो संसत से पास हुआ था उसको वापस लेने में तुरक देरी नहीं की उन्होंने उस संसत से पास किये कानून को भी विड्रॉ कर लिया आपको याद हुआ कि मद्रप्रदेश, राजिस्थान और 36 गड़ में 2018 में जब चुनाओ वीजिपी हारी थी तो उसके बाद प्रधान मंत्री ने किसान संभान निधी नाम के flagship program को launch किया जिसमें किसानों के account में 22,000 रुपे transfer किये जाते हैं जिस तरह से Congress और India Alliance ने cash transfer की नई scheme नए नए राज्यों में और जिस तरह के वादे किये हैं वो प्रधान मंत्री ने अंद्र मोधी पर pressure build-up करने के लिए काफी है कि यह जो transactional scheme है जहां पर cash transfer होत में कहीं न कहीं किसान सम्मान निधी से लेकर प्रधानमंत्री को नई जो वेलफेर स्कीम की योजनाएं हैं उसको रिटियून, रिडिफाइन करना पड़ेगा ताकि किसान जो फार्मिंग कम्मूनिटी है और दूसरे सेग्मेंट है जिसकी नाराजगी है सरकार से या फिर अन और प्रधानमंत्री इसमें सबक लेने में काफी माहिर है वो इसमें तनिक भी देरी नहीं करते उनमें जवड़दस्त फ्लैक्सलिविटी है गलतियों से सीखने की वो इस तरह का नहीं दिखाते कि उन्हें गलतियों से नहीं सीखना है लेकिन एक जो चीज नहीं बतलेगी वो है ब्रैंड मोदी का जो प्रधानमंत्री मोदी की जो सबसे बड़ी ताकत है वो ब्रैंड मोदी ब्रैंड मोदी अगर डाइलूट होता है तो बीजेपी के लिए अलग-अलग राज्यों में विधान सभा चुनाओं से लेकर लोग सभा चुनाओं वहां पर सत्ता का जो औरा है जो जिसको कहते हैं इकवाल है उसको लगातार बरकरार रखने की कोशिच करेंगे चाहे वो policy decisions हो चाहे वो हिंदित्वा की नई ideology या नए फैसले से हो या फिर कोई international diplomatic फैसलों से हो वो brand Modi का जो औरा है उसको वो किसी कीमत पर dilute नहीं होने देंगे क्योंकि अगर वो dilute होगा तो जो lead है BJP की राज्यों में वो कमजोर पढ़ने लगेगी शंकर अरिमेश दप्रिंट लेकिन आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब परना न बूले अपने comments अपने reaction लगातार हमें बेशते रहें